हे यूट्यूब फैमिली, तो आपने पिछली वीडियोस को इतना सारा प्यार दिखाया और बिस्किट वाली वीडियो को इतना वायरल किया और मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप लोगों ने कमेंट्स किए। तो बहुत से लोगों ने कहा था कि केक की रेसिपी बताएं केक की, तो मैं बहुत इजी एक अंडे से केक बनाने की रेसिपी आपके लिए लाई हूँ और इसके लिए आपको कोई बीटर कोई Chocolate नहीं चाहिए होगी। सबसे पहले मैंने एक कप मैदा लिया और उसके अंदर मैंने one by four cup cocoa powder डाल दिया। अब मैंने एक कप आइसिंग शुगर ली। आइसिंग शुगर नॉर्मल घर की चीनी है, इसे मैंने पीस लिया था। और अब मैंने सारे ड्राई Ingredients को मिक्स कर लेना। केक बनाने के लिए मैं आपको एक टिप देती हूँ कि जब आप केक बनाएं तो ड्राई Ingredients को सबको एक साथ मिक्स कर लें। इसमें मैंने एक अंडा लिया है और हाफ़ कप ऑयल लिया है। मैं आपको ये एक अंडे से बनाना बताऊंगी, ये बहुत आसान केक है, तो जो बिगिनर्स हैं वो भी ट्राई कर सकते हैं। अब मैंने half tablespoon baking powder लिया है, वन बाई फोर टी स्पून यानी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा और one by four teaspoon salt लिया है। अब इसी सब के अंदर मैंने आधा कप दूध डाल देना है और मैं इसके लिए कोई मशीन नहीं यूज़ करी सबको मिक्स करने के लिए, ताकि सब ये रेसिपी ट्राई कर सकें। तो मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और ये मिक्स हो रहा है। तो जिन्होंने मेरी बिस्किट वाली रेसिपी नहीं देखी, मैंने आटे से बिस्किट बनाए थे और वो बहुत मज़े के थे, तो वो मैं आई आइकन में दे रही हूँ, तो ज़रूर जाके देखिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब ये मिक्स हो चुका है, तो इसके अंदर मैं कॉफ़ी का टेस्ट देने के लिए मैंने आधा कप गर्म पानी लिया और उसमें एक छोटी चम्मच कॉफ़ी पाउडर डाल दिया ताकि मेरे केक का टेस्ट कॉफ़ी वाला है और ये बहुत मॉइस्ट बनता है। तो ये तो मस्ट ट्राई रेसिपी, आपको ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। अब मैंने इसको अपने मिक्सचर के अंदर डालकर मिक्स कर लेना अच्छी तरह से। और ये मैं आपको पतीले में बनाना बताऊंगी। अगर आप में से कोई ओवन में ट्राई करना चाहता है तो मैं आपको ओवन का भी बता देती हूँ कि उसे कितनी देर रखना है, लेकिन मैं आपको आपकी आसानी के लिए पतीले में बनाना बताऊंगी। अब ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है, तो अब मैंने इसे अपने मोल्ड को ग्रीस करना है ऑयल या बटर की हेल्प से। बटर पेपर लेना है और उसको ग्रीस करना है ऑयल से, और मैंने इसे डाल देना है अपने सारे मिक्सचर को इसी के अंदर। और अब ये मैं मिक्सचर डाल चुकी हूँ। तो आपने एक टिप ज़रूर याद रखनी है कि जब भी आप मिक्सचर डालें तो उसके बाद इसे टैप टैप ज़रूर करना है, क्योंकि जब मैं बिगिनर थी तो यहाँ पर ये होता है कि बबल्स बन जाते हैं और आपका केक सही नहीं बनता। तो आप अगर ये करेंगे तो आपके जो नीचे से बबल्स होंगे वो नहीं बनेंगे, तो आपने इसे ऐसे ज़रूर करना है।
और ओवन को और चूल्हे को तो प्री हीट आपने ज़रूर करना है। ओवन के अंदर आपके thirty to thirty five minutes लगेंगे, जबकि चूल्हे में thirty five to forty minutes लग जाएंगे। और हमारा केक की मैंने रख दिया है पतीले के अंदर और चालीस मिनट बाद हमारा बहुत मज़े का केक तैयार हो जाएगा और ये हो चुका है। और ये बहुत मज़े का केक बना था। ये बहुत ज़्यादा मॉइस्ट और सॉफ्ट था। और आपको कैसे पता चलेगा कि ये बन गया है? जब आप इसके अंदर तीली डिप करेंगे तो अगर वो खाली आती है, साइड पे कुछ लगा नहीं होता, इसका मतलब आपका केक बिल्कुल अंदर से रेडी है। अब मैं आपको इसकी टॉपिंग बनाना बताऊंगी, वो भी विदाउट Chocolate. तो सबसे पहले मैंने इसके अंदर आधा कप कोको पाउडर लेना है और मैंने आधा कप ही चीनी लिया है। ये नॉर्मल चीनी है, इसे मैंने पीसा नहीं है जैसे नॉर्मल होती है। और इसके अंदर मैंने एक छोटी चम्मच कॉर्न स्टार्च डाली है और वन बाई फोर्थ टी स्पून नमक डाल दिया है। कॉर्न स्टार्च डालने से ये होगा कि हमारा जो मिक्सचर होगा टॉपिंग वो फ्लोई नहीं होगी, वो थिक थिक बनेगी, तो ये ज़रूर डालना आपने। अब मैंने इसके अंदर एक कप दूध डाल दिया है और मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है ताकि इसके अंदर कोई लम्ब्स ना रह जाएं, सारे ड्राई Ingredients दूध के साथ मिक्स हो जाएं। और मैंने एक छोटी चम्मच वनीला एसेंस की डाली है, इससे हमारा बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। वैसे तो मैं ये कॉफ़ी बना रही हूँ तो मैं इसमें कॉफ़ी तो ज़रूर ऐड करूँगी, वो मैं बाद में करूँगी, लेकिन मैंने वनीला इसलिए डाला है ताकि हमारा टेस्ट थोड़ा और अच्छा हो जाए। अब मैंने इसे हल्की आंच पर चूल्हे पर पकाना है और ये हल्की आंच पर पकाने से हमारा ये होगा कि हमारा थोड़ा थोड़ा थिक हो जाएगा और हमारे केक के ऊपर बहुत मज़े की टॉपिंग बनेगी इसकी। जब ये थिक होगा तो आपको इसकी कंसिस्टेंसी से पता चल जाएगा कि ये बिल्कुल गनाश जैसा बन जाता है, जैसे गनाश बनती है। मैंने आपको अलग से भी रेसिपी बताई थी गनाश की, सेम टू सेम ये वैसा बनेगा। और अब ये थिक हो गया है तो मैंने चूल्हा ऑफ़ कर दिया है और मैंने इसके अंदर बटर डाला है। बटर से हमारी गनाश के अंदर शाइन भी आएगी और हमारा टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाएगा। मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि मैं कॉफ़ी वाला बना रही हूँ, तो मैंने गर्म पानी में एक छोटी चम्मच कॉफ़ी मिक्स कर कर इसके अंदर डाल देना है और ये हमारा बहुत मज़े का रेडी हो चुका है गनाश। तो मैंने इसे एक बाउल में निकाल देना है अलग से और मैंने इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। जब ये ठंडा हो जाएगा तो फिर मैंने इसे केक के ऊपर लगाना है।
और जितना हमारा गनाश ठंडा हो गया था तो मैंने अपने केक को निकाल लेना है और ये देखने में इतना ज़्यादा सॉफ्ट लग रहा है और मॉइस्ट भी था ये बहुत। तो मैंने अपनी Chocolate सॉस को इसके ऊपर डालना है। और ये केक की वो रेसिपी है जो हर कोई ट्राई कर सकता है पहली बार में, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा Ingredients नहीं यूज़ हुए और ना ही बहुत अंडे ऐड किए मैंने। तो पहली बार अगर किसी ने ये ट्राई करना है तो ज़रूर ट्राई करें, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और मैं Chocolate डाल चुकी हूँ इसके ऊपर, तो मैंने इसे फ्रिज में रख देना है एक दो घंटे के लिए। और दो घंटे बाद हमारा बहुत मज़े का केक बनकर रेडी हो चुका है और मैंने इसे कट करना और ये देखिए, ये देखने में इतना ज़्यादा सॉफ्ट है और ये खाने में भी बहुत मज़े का था। ये मोस्ट वायरल रेसिपी है, तो मैंने सोचा कि मैं अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करूँ इतने मज़े की रेसिपी, ताकि वो भी ज़रूर ट्राई कर सके ये। और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी बनाई और आपने कैसे बनाई और आपको कैसी लगी। मैं आपके कमेंट्स बहुत शौक़ से पढ़ती हूँ, तो कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। और जिन्होंने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, go and subscribe my channel, ताकि आपको ऐसे ही मज़े मज़े की Recipes मिलती रहें और आप लोग ऐसे ही इंजॉय करते रहे हर नई रेसिपी को।